नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsChakra, मैं Abhisar Sharma. आखिर क्या वजह है कि जो लोग कानून को ठेंगा दिखाते हैं, अगर वो भारतीय जनता पार्टी के करीबी हैं तो उन पर कुछ नहीं होता। इनफैक्ट मीडिया भी उन्हें हीरो की तरह पेश करता है। तीन मिसाल मैं आपके सामने पेश करूँगा।
वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। NewsChakra, खबर की गहराइयों को टटोलता।
यूट्यूबर Elvish Yadav, बलात्कारी Ram Rahim और इसके अलावा सांसद Brijbhushan Sharan Singh, तीनों ने कानून को ठेंगा दिखाया। कानून की जो आयरन पकड़ होती है, लौह पकड़ होती है, उनसे कोसों दूर। और इन तीनों मामलों में भारतीय जनता पार्टी इनके सामने नतमस्तक थी, उनको लेकर कमजोर थी, हल्की थी। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा Elvish Yadav की। Elvish Yadav, दोस्तों मैं आपको बतला दूँ, कोई अफवाह नहीं, uttarPradesh Police ने जो एफआईआर दर्ज किया है, उन एफआईआर में सात लोगों का नाम है, छठे नंबर पर Elvish Yadav है। मामला क्या है, किस तरह से नोएडा में सेक्टर उनचास में एक रेव पार्टी में, एक अश्लील ड्रग्स से जुड़ी पार्टी में सांप का जहर सप्लाई किया गया, जो ड्रग्स के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था। Police के एफआईआर में यह भी लिखा हुआ है कि विदेशी युवतियाँ सप्लाई हुई। मैं आपको बतला दूँ, मेनका गांधी के एनजीओ ने एक स्टिंग ऑपरेशन किया और उस स्टिंग ऑपरेशन में बाकायदा Elvish Yadav से बातचीत हुई। बातचीत के बाद यह बात सामने आई कि Elvish Yadav ने यह कहा कि मेरा एक व्यक्ति है, आप उससे कांटेक्ट कीजिए, वो आपकी ये पार्टी करवा देगा। एक ऑडियो भी वायरल हो रहा है, उसकी चर्चा मैं बाद में करूँगा। बाकायदा एफआईआर में Elvish Yadav का नाम है, मगर जब कोटा में राजस्थान Police Elvish Yadav को पकड़ती है तो क्या होता है? जब राजस्थान Police uttarPradesh Police से बात करती है तो uttarPradesh Police ये कहती है कोई केस ही नहीं है, Elvish Yadav निकल जाता है। Elvish Yadav अब यह कह रहा है कि मैं मेनका गांधी पर मानहानि का केस करूँगा, मैं बेकसूर हूँ। हो सकता है आप बेकसूर हो, मगर आपका नाम एफआईआर में है। बाकी पाँच लोग चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिए गए हैं, मगर Elvish Yadav अभी भी खुलेआम घूम रहा है। मुख्यमंत्री ManoharLalKhattar, जिनके साथ Elvish Yadav मंच पर था, वो कह रहे थे कि अगर Elvish Yadav दोषी होगा तो उस पर कार्रवाई होगी। वो तो बहुत दूर की बात है। मैं आपको बतलाता हूँ भारतीय जनता पार्टी सरकार क्या कर रही है uttarPradesh में।
जिस थानेदार की वजह से Elvish Yadav पर कार्रवाई हुई थी दोस्तों, उसी पर कार्रवाई की गई है। मैं आपको यह खबर दिखाना चाहता हूं, बहुत ही शॉकिंग। इससे पता चलता है कि किस तरह से YogiAdityanath की सरकार काम करती है। आपके स्क्रीन पर यह खबर देखिए। Elvish Yadav केस में बड़ा एक्शन, NoidaPolice कमिश्नर ने थाना प्रभारी को किया लाइन हाजिर। खबर आपके स्क्रीन पर। Elvish Yadav केस में ढिलाई और लापरवाही बरतने के मामले में नोएडा सेक्टर उनचास के थाना प्रभारी पर गाज गिरी है। NoidaPolice कमिश्नर ने उन्हें लाइन हाजिर किया है। बिग बॉस ओटीटी विनर और यूट्यूबर Elvish Yadav का नाम रेव पार्टियों में सांप का जहर सप्लाई करने के मामले में सामने आने पर एक बार फिर NoidaPolice के कामकाज पर सवाल उठने लगे हैं। भले ही मामले में Police कार्रवाई कर रही है, वहीं अब नोएडा कोतवाली सेक्टर उनचास में लगातार बढ़ रहे क्राइम ग्राफ को देखते हुए NoidaPolice कमिश्नर लक्ष्मी सिंह ने बड़ा एक्शन लिया है। अब वो क्या बड़ा एक्शन है साहब, वो देखिए साहब। दरअसल NoidaPolice कमिश्नर लक्ष्मी सिंह ने कोतवाली सेक्टर उनचास में अपराध के बढ़ते मामलों को देखते हुए सेक्टर उनचास थाना प्रभारी संदीप चौधरी को लाइन हाजिर किया है। जानकारी के मुताबिक बढ़ते अपराध पर अंकुश न लगा पाने और विवेचना में लापरवाही बरतने के मामले में सेक्टर उनचास थाना प्रभारी को लाइन हाजिर किया गया है। संदीप चौधरी वही शख्स हैं जिनकी वजह से उनका नाम एफआईआर में था। मैं आपको एक और चीज दिखाता हूं दोस्तों, टाइम्स now Navbharat की खबर देखिए। इसमें Elvish Yadav ने एक इंटरव्यू में कहा है कि टाइम्स now Navbharat बहुत अच्छा काम कर रहा है। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, सिद्दीक कप्पन आपको याद है, एक पत्रकार, दो साल तक वो जेल में था, कोई मामला नहीं था, आतंकवाद की धाराओं में उसे जेल में डाल दिया गया था। यहां पर Elvish Yadav एक ऐसा व्यक्ति जो महिलाओं पर अभद्र टिप्पणियां करता है, अनाप शनाप बातें करता है, जिसका नाम एक एफआईआर में है, उसको लेकर एक न्यूज चैनल यह कह रहा है कि हमारी तारीफ की गई सिर्फ इसलिए कि भारतीय जनता पार्टी का करीबी है। ये देखिए, स्मृति ईरानी, तेजस्वी सूर्या, निर्मला सीतारमन, तमाम लोगों के साथ यह व्यक्ति दिखाई दे रहा है। अब जाहिर सी बात है, आप क्या सोचते हैं, इस पर कोई कार्रवाई हो सकती है? सवाल ही नहीं। कैसे कार्रवाई होगी? उल्टा जिस थानेदार ने कुछ एक्शन लिया था या एक्शन लेने की कोशिश की थी, संदीप चौधरी, उस पर कार्रवाई की गई, उसे लाइन हाजिर कर दिया गया। इस तरह से यह काम हो रहा है। दोस्तों, मुद्दा यह नहीं है कि उसका नाम एफआईआर में है, एक ऑडियो वायरल हो रहा है और मैं चाहूंगा आप सुने। इस ऑडियो में एक व्यक्ति जिसने यह पूरा ऑपरेशन किया था वो बात कर रहा है एल्विश के एक बहुत करीबी से, और उसमें वो एल्विश के बारे में भी बहुत कुछ कह रहा है और ये बता भी रहा है कि ये पार्टी हम पहले भी कराते रहे हैं। सुनिए ये पूरी बातचीत और फिर मैं उसकी चर्चा करता हूं।
जो एल्विश भाई के करते हो वहां कैसे ले जाते हो फिर?
वहां पे क्या है, उनका प्रोग्राम रहता है फॉरेनर टाइप का, तो जो उनका बुक करता है ना, उनकी ही हेडिंग रहती है हमारी।
अच्छा। भाई ऐसा है ना, वो फिर आदमी बड़े आदमी भी तो है ना एल्विश भाई, उन, उनके हाथ कौन डालेगा?
हाँ, बड़े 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 आदमी उ, आ, उन उनका फिर कॉन्टैक्ट भी तो देखो ना कितना वो है अभी है।
हाँ।
वो उनका ही मतलब वो रहता है, तो उनके वहां तो Police वाले भी नहीं आते ना जब हम प्रोग्राम करने जाते हैं छतरपुर में।
भाई बड़े आदमी है, आज दुनिया डरती है।
हाँ बे- फिर कॉन्टैक्ट है, सबको पता भी इस टाइप का प्रोग्राम हो रहा है, लेकिन ज्यादा टाइम का वो नहीं कराते, वो भी तीस पैंतीस मिनट का ही प्रोग्राम कराते हैं, उसके बाद पैकअप, और सबसे पहले हमारी टीम को ही अलविदा बोलती है वो।
हाँ हाँ। अच्छा।
हाँ, क्योंकि इन चीजों का वो भी रिस्क नहीं ज्यादा पालते।
चलो।
हाँ, बाकी बिल तो मैंने बना के भेज दिया, वीडियो और भेज देता हूँ।
ठीक है, आप मेरे को ना एक आध उनकी भी भेज देना, वो एल्विश भाई वाली जो आपने वो करा होगा ना शो, वो तो क्योंकि आपने बहुत बढ़िया करा होगा।
हाँ हाँ, वो वो प्रोग्राम तो मैंने किया था, लेकिन मैं बंदों को छोड़ के वापस आ गया था। वहां पे फॉरेनर ही थे सारे, वो किसी फॉरेनर की बर्थडे पार्टी थी वो भी।
अच्छा। अच्छा, तो नोएडा में थी उनकी एल्विश भाई की पार्टी?
ये छ... नहीं नहीं, छतरपुर फार्म हाउस।
छतरपुर में।
हाँ हाँ, बाकी मैं अपनी पड़ो- प- वीडियो भेज रहा हूँ, मेरी यहाँ नोएडा में है ना, कासना के अंदर।
ठीक है। एल्विश भाई ने यहाँ पर भी तो करी है नोएडा के अंदर, वो जो रेप पार्टी हुई थी उसके अंदर।
हाँ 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 हाँ, वीडियो मतलब उसकी क्या है ना कि वो प्रोग्राम करने वाले लड़के छोड़ आया था, मैं वीडियो नहीं बना पाया था। कुछ वीडियो है मैं वो भेज रहा हूँ, भेज तो रखी है मैंने, वो दस परसेंट ही गई है आपके पास, वो सेंड नहीं हो पाई अभी।
हाँ नौ हाँ हाँ हाँ। तो भाई बढ़िया होना चाहिए देखो।
तो सुना आपने, इसमें आपने देखा कि एक व्यक्ति दावे कर रहा है, इन दावों के ही बुनियाद पर कायदे से Elvish Yadav से पूछताछ होनी चाहिए थी। अब तक मैं इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, एल्विश से कोई पूछताछ नहीं हुई है। NoidaPolice ने राजस्थान Police को बताया कि कोई मामला नहीं है, उन्होंने छोड़ दिया, जाने दिया। उसका नाम जबकि एफआईआर में है, एफआईआर में लिखा हुआ है सांप का जहर सप्लाई करना, विदेशी युवतियां सप्लाई करना, यह मेरे दिमाग की उपज नहीं है, यह उस एफआईआर में लिखा है, मैं उस आधार पर कह रहा हूं। वो ऑपरेशन जो भाजपा की एक सांसद मेनका गांधी ने रचा था, ये तथ्य हैं, ये कल्पना की उड़ान नहीं है। मैं समझना चाहता हूं कि कानून को ठेंगा दिखाने वाले इन लोगों पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं होती है। अब मैं बात मुख्यमंत्री आदित्यनाथ की कर रहा हूं दोस्तों, मैं कुछ देर बाद Brijbhushan Sharan Singh की बात करूंगा। आपकी स्क्रीन पर यह SandeepDayma है, ये राजस्थान की एक रैली में भाजपा का एक नेता है और उस रैली में इसने कहा कि गुरुद्वारों और मस्जिदों को उखाड़ फेंकना चाहिए। मंच पर मुख्यमंत्री आदित्यनाथ भी थे। मुख्यमंत्री आदित्यनाथ ताली बजाते दिखाई देते हैं। पहले आप सुनिए इस पूरे भाषण को, फिर मैं चर्चा करता हूं।
उससे आप लोगों को सबक लेना पड़ेगा। किस किस तरह से इसने मस्जिद है, किस तरह से गुरुद्वारे यहाँ पर बनाकर छोड़ दिए, ये आगे चलकर हमारे लिए नासूर बन जाएगा। इसलिए हमारा सबका धर्म भी बनता है कि इस नासूर को यहाँ से उखाड़ कर फेंक देंगे और बाबा बालकनाथ जी को भारी मतों से जिताएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, राम राम।
धन्यवाद।
आप जानते हैं भारतीय जनता पार्टी ने इन्हें निष्कासित कर दिया है, मगर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, चुनाव आयोग ने कोई कार्रवाई की? क्या उन्होंने कोई कड़ाई की? मुख्यमंत्री आदित्यनाथ मंच पर थे, उन्हें पलटकर SandeepDayma को बोलना चाहिए था कि भाई तुम क्या बोल रहे हो, उल्टा वो तालियां बजा रहे थे। SandeepDayma पर इसलिए कार्रवाई हो रही है क्योंकि अब गुरुद्वारा एसजीपीसी, गुरुद्वारा प्रबंधक समिति जो है वो सक्रिय हो गई है। अच्छी बात क्या मैं आपको बताता हूं, SandeepDayma ने माफी मांगी है, ये इसका वीडियो है माफी मांगने का, और इसमें कह रहा है कि मैं तो सिर्फ मस्जिद और मदरसों के बारे में कह रहा था। गुरुद्वारा प्रबंधक समिति ने कहा है कि चाहे गुरुद्वारा हो या मस्जिद, किसी के बारे में आपको यह कहने का अधिकार नहीं है। वाकई इसके लिए मैं ताली बजाना चाहूंगा एसजीपीसी के लिए कि वो कहने को यह कह सकते थे ठीक है आपने गुरुद्वारों को लेकर माफी मांग ली, हमें और कुछ नहीं करना है, मगर नहीं, उन्होंने कहा कि आप मस्जिदों के बारे में भी ऐसा नहीं कह सकते। मगर ऐसे लोग भारतीय जनता पार्टी में निष्कासित कर दिया तो क्या हो गया? चुनाव आयोग ने कोई एक्शन नहीं लिया। मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूं दोस्तों, इस वीडियो में आप देखिएगा एक सिख ग्रंथी हैं, वो एक भाजपा के नेता से भिड़ते हैं और उनको सुनाते हैं इस पूरे मामले में। आप सुनिएगा इसको, बहुत अच्छी बातचीत है, सुनिए।
आप तो पूछते हैं कि इंडिया में कोई चुनाव आयोग नाम की चीज है या नहीं है, ये पूछते हैं आप, है क्या? चुनाव आयोग है तो चुनाव तो महसूस क्यों नहीं हो रहा? एक आदमी स्टेज पे बोल रहा है कि मंदिर मस्जिद है, गुरुद्वारे है, नसूर बन के तोड़ देने चाहिए, तो चुनाव आयोग क्या कर रहा है? मोदी का तोता बना पिंजरे का बना हुआ है, सरे वो लाइव बोल रहे हैं और सीएम पर तालियां लगा रहे हैं। इससे शर्म बात क्या होगी चुनाव आयोग के लिए? मुझे आप बता दीजिए, ये भाषा यूज करने वाली फिर गुरुद्वारा नसूर बन चुके हैं। ये नसूर नहीं देश के लिए, आज नसूर BJP बन चुकी देश के लिए। SandeepDayma जैसे लोग जो फिरका परस्त लोग हैं वो नसूर बन चुके देश के लिए। जो स्टेज पे बोल रहे शर्म आती है, YogiAdityanath को तालियां मार रहे हैं। हम आपसे कहने आए हैं, आप उनकी टीम के मेंबर हो, कम से कम लोगों को एहसास कराओ भी सभी मोदी के तोते नहीं हैं, या जिंदा जमीर लोग बैठे हैं, नौकरी आती चली जाती है, पर जो ऊपर नौकरी करोगे ना जाएगा वो सारा दुनिया हिसाब वो मांगेगा आकर। ये किस तरह भाषा प्रयोग कर रहे हो आकर? मंदिर है, सभी मत्था टेक स्वीकार करते हैं। हमारे एक देश में संस्कृति है, सभी के मिलजुल रहने क्या कर रही और BJP उसमें नफरत फैला रही है, सिर्फ वोटों के लिए देश को बांट रही है। और हैरानी इस बात की है कि चुनाव आयोग ने, सरकार ने, प्रशासन ने कुछ भी नहीं किया, ये सबसे शर्मनाक बात है।
आपने जिस सिख ग्रंथी को सुना ना, ये मेरे भारत का, ये मेरे समावेशी भारत का नागरिक है। उसके मन में नफरत नहीं है, बल्कि नफरतियों को आईना दिखा रहा है वो बार बार। SandeepDayma जैसे लोगों को सीखना चाहिए इनसे, भाजपा को सीखना चाहिए ऐसे लोगों से। आपको इन सवालों का जवाब देना चाहिए कि आखिर क्यों कानून को ठेंगा दिखाने वाले लोग भाजपा में इतने ताकतवर हैं।
SandeepDayma को लेकर मैं आपको बतला चुका हूं, मगर और दो नामों का जिक्र करना चाहूंगा, Brijbhushan Sharan Singh और Ram Rahim. Ram Rahim वो व्यक्ति जो जिसे सजा मिल चुकी है बलात्कार के मामले में, मगर भाजपा कोई कसर नहीं छोड़ता इन्हें परोल दिलवाने में। और फिर इसके दरबार में भाजपा के नेता शामिल होते हैं, सिर झुकाते हैं। क्यों? क्योंकि आदमपुर में चंद वोट मिल जाएंगे और वहां पर हमें जीत मिल जाएगी। इनके मन में नारी अस्मिता, नारी की इज्जत, इनके कोई मायने नहीं है। इनसे नारे लगवा लीजिए कि बहुत हुआ नारी पर वार, अब की बार मोदी सरकार, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, नारे इनसे लगवा लीजिए, मगर कथनी और करनी का फर्क साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। Ram Rahim भी वो शख्स है जो कानून को ठेंगा दिखा रहा है, क्योंकि उसे सम्मान कोई और नहीं, सत्ताधारी भाजपा दे रही है, चाहे वो राज्य स्तर पर हो या केंद्र स्तर पर, जो अपने आप में कितना शॉकिंग है। इसीलिए मैं इस कार्यक्रम में कह रहा हूं कि कानून को ठेंगा दिखाने वाले आखिर भाजपा में क्यों खुश हैं, भाजपा ऐसे लोगों को शह संरक्षण क्यों देती है। Brijbhushan Sharan Singh, इनके खिलाफ अदालत में दिल्ली Police ने चार्जशीट में छह गवाहियां दी हैं कि किस तरह से यह व्यक्ति औरतों की सांस चेक करने के बहाने उनके पेट और छाती को छुआ करता था। यह व्यक्ति अब भी सांसद है। जब नई संसद भवन का उद्घाटन किया जा रहा था तब यह व्यक्ति प्रधानमंत्री Narendra Modi के कुछ पीछे बैठा हुआ था। जब स्मृति ईरानी ये कह रही हैं कि राहुल गांधी फ्लाइंग किस दे रहे हैं भाजपा के सांसदों को, तब उनके पीछे यही व्यक्ति बैठा हुआ था। बार-बार यह प्रमाणित हो रहा है कि इस व्यक्ति पर न महिला और बाल विकास कल्याण मंत्री यानी स्मृति ईरानी का मुंह खुलता है, न प्रधानमंत्री का मुंह खुलता है, कोई कुछ नहीं कहता है। और इस पर कानून की गाज बिल्कुल भी नहीं गिरी है। कल्पना कीजिए किसी और के खिलाफ ऐसे केसेस होते तो क्या-क्या नहीं होता। याद कीजिए रमेश बिधूड़ी ने सांसद दानिश अली के बारे में क्या-क्या नहीं कहा था। उन पर कोई गाज गिरी? क्या लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने उन पर कोई कार्रवाई की? बिल्कुल नहीं की। मगर महुआ मोइत्रा, महुआ मोइत्रा को एथिक्स समिति बुलाती है। एथिक्स समिति के अध्यक्ष उनसे निजी सवाल पूछते हैं कि आप रात को किससे बात करती थी, आपने पिछले पांच सालों में किसके साथ होटल में कमरा साझा किया, आप इस व्यक्ति से बात करती थी तो उनकी पत्नी को आपत्ति तो नहीं होती थी। ये तमाम बातें उनसे पूछी गई। और ये वो पॉलिटिकल पार्टी है जो महिला अस्मिता की बात करती है। बंद कीजिए ये ढोंग, ये सही नहीं लगता है।
आज इस कार्यक्रम का मकसद आपके सामने यही था, आपको यह बतलाना कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी में कानून को ठेंगा दिखाने वालों की बल्ले बल्ले हो रही है, उनकी चांदी हो रही है, जो अपने आप में बहुत शॉकिंग है। पहले मैं प्रधानमंत्री से अपील करता था, प्रधानमंत्री आप कुछ कहिए, कुछ कहिए। कल साउथ अफ्रीका से हम मैच जीते, प्रधानमंत्री ने उस पर ट्वीट किया, मगर मजाल है किसी भी ज्वलंत मुद्दे पर उनके मुंह से एक शब्द निकलेगा, ना महिला पहलवानों के मुद्दे पर, ना आईआईटी बीएचयू में जिस तरह से, जो कि उनका संसदीय क्षेत्र है, वहां एक लड़की को निर्वस्त्र कर दिया गया, किसी तरह से वो अपनी इज्जत बचाकर भागी, उस पर भी प्रधानमंत्री कुछ नहीं बोले। ज्वलंत मुद्दे पर खामोश रहते हैं, मगर हां ये जो हल्के मुद्दे होते हैं उस पर वो ट्वीट किया करते हैं। और फिर एक पूरा प्रचार तंत्र होगा उनको बचाने के लिए कि नहीं क्या जरूरत है, प्रधानमंत्री को ऐसा बोलने की जरूरत ही नहीं। क्यों नहीं है बोलने की जरूरत? क्योंकि आपकी खामोशी के चलते पार्टी के अंदर ऐसे लोगों को हौसला मिलता है जो कानून को ठेंगा बता रहे हैं, जिनकी जगह कानून के कटघरे में है, जेल नहीं कटघरे से शुरुआत करते हैं, मगर वो कभी भी कटघरे में नहीं होते हैं। बहुत दुख की बात है, मगर ये अमृतकाल में, संगोल युग में संस्कारी पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी की हकीकत है। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।